नमस्कार। Madhya Pradesh public service commission forest examination mains 2021 इसमें आपका नाइन्थ यूनिट दिया गया है एनवायरनमेंट। आज से हम एनवायरनमेंट की एक नई सीरीज़ चालू करने जा रहे हैं। अब कोई भी चीज़ देखने से पहले उसके फ़ायदे नुकसान देख लेना ज़रूरी है। तो इसमें फ़ायदे क्या हैं? तो एनवायरनमेंट का वेटेज काफ़ी अच्छा है। दस से तेरह क्वेश्चंस आते हैं इजी टू टारगेट है रिपीटेटिव टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। फिर इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होने के कारण either you hit it और you miss it तो ये थोड़ा एक वीक पॉइंट है इसका। फिर कभी कभी रैंडम सवाल भी आ जाते हैं जो कहीं मिल नहीं पाते। फिर अपॉर्चुनिटीज़ क्या है? आपको जीएस और Forestry और एप्टीट्यूड के सपोर्ट में एनवायरनमेंट लगेगा ही, अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो क्योंकि काफ़ी अच्छा वेटेज है इस पर और एक रिलायबल टॉपिक मान के चल सकते हैं, क्योंकि अगर आपके कंसेप्ट अच्छे हैं तो आपका सवाल सॉल्व हो ही जाता है लगभग। अब नुकसान क्या है तो ऐसा कोई नुकसान है नहीं, कम समय में ज़्यादा स्कोर किया जा सकता है। आपका जो MP ने एनवायरनमेंट का सिलेबस दे रखा है, इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी सारा डिवीज़न करके दिया है, लेकिन यहाँ पे कुछ शुरुआत के टॉपिक आप देखेंगे तो बायोडाइवर्सिटी के अंडर ही कवर होते हैं, और फिर इस सिलेबस में कुछ टॉपिक कवर भी नहीं होते और उनमें से सवाल भी आते हैं। कोर्स का हमारा अप्रोच कैसे होगा? तो आप लोग पहले ही प्रीलिम क्लियर करके आए हैं तो आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग सब्जेक्ट की है। अब हमें इस कोर्स में हाई यील्डिंग टॉपिक्स, जहाँ से काफ़ी सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ना कि सिर्फ एमपी में बल्कि ACF, RFO की बाकी की स्टेट्स में जो एग्ज़ाम होती है उसमें आए हैं, उनको भी देखना है। और फिर टॉपिक्स जो इस सिलेबस में मेंशन नहीं किए गए हैं MPPSC द्वारा, वह भी हमें देखने हैं। हमारी कन्वीनियंस के लिए हम टॉपिक्स को कुछ इस तरह से डिवाइड कर सकते हैं: environment, ecology, biodiversity, climate change, इस तरह से। और फिर कुछ हाई यील्डिंग एरिया है आपके, जैसे award days, festival, year, clean energy काफ़ी ट्रेंडिंग टॉपिक है, फिर डिजास्टर मैनेजमेंट और टेक्नोलॉजी इन एनवायरनमेंट। तो इस तरह के सवाल आप देख सकते हैं। और ये टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन नहीं है ज़्यादातर, आप देखेंगे तो आपको कुछ मिलेंगे कुछ नहीं मिलेंगे, तो ये भी हमें कवर करने हैं। So let us start our journey. Environment में हम शुरुआत हमारे पहले चैप्टर एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी से करेंगे, जिसमें हम सबसे पहले एनवायरनमेंट पोर्शन देखेंगे। अब एनवायरनमेंट जो है फ्रेंच शब्द एनविरॉनर या एनविरॉन से आता है, जिसकी basic definition sum of all living and non living thing surrounding an organism और ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म ऐसी दी जाती है।
इसमें सभी लिविंग थिंग्स या बायोटिक या फिर एबायोटिक, निर्जीव, सजीव और निर्जीव दोनों कंसिडर की जाती है। Light, temperature, water etcetera. Environment को चार स्पीयर में जनरली डिवाइड किया जाता है, जिसमें लिथोस्फीयर, जिसमें अर्थ, रॉक, सॉइल इनकी स्टडी होगी, फिर हाइड्रोस्फीयर जिसमें पानी की स्टडी होगी, एटमॉस्फेयर जिसमें एयर की स्टडी होगी, फिर बायोस्फीयर जहाँ लाइफ की स्टडी की होगी। यहाँ पे हम देख सकते हैं एबायोटिक और बायोटिक दोनों फैक्टर्स को इंक्लूड किया गया है। सबसे पहले हम एटमॉस्फेयर से शुरुआत करेंगे। एटमॉस्फेयर में आपके डस्ट आएगी, गैसेस आएंगे और वाटर वेपर आएंगे। एटमॉस्फेयर के बारे में कहा जाता है कि it is layer of gases that surrounds the earth, और ये अपनी जगह ग्रेविटी की वजह से है। ये 560 किलोमीटर तक पाया जाता है, लेकिन इसमें 75 परसेंट एटमॉस्फेयर एटमॉस्फेरिक मास जो है वो 11 किलोमीटर में ही पाया जाता है, जबकि 99 परसेंट मास 30 किलोमीटर में पाया जाता है। हमने देखा कि इसका जो 11 किलोमीटर में शुरुआत में ही पाया जाता है तो इसकी डेंसिटी सी लेवल पे सबसे ज़्यादा है, जिसपे हम देख सकते हैं 1.2 किलोग्राम पर मीटर क्यूब ऐसी यहाँ पे डेंसिटी है एयर की। अब जैसे ही हम ऊपर जाते हैं डेंसिटी कम होती जाती है। एयर हमने देखा था मिक्सचर ऑफ गैसेस है इन वेरिंग परसेंटेज। कंपोजिशन भी हमें देख लेना चाहिए। फिर सबसे ज़्यादा डोमिनेट करती है नाइट्रोजन 78.08 परसेंट के साथ, फिर ऑक्सीजन लगभग 21 परसेंट और फिर तीसरे नंबर की गैस जो कि पूरी एक परसेंट भी नहीं है वो एर्गॉन है, फिर कार्बन डाइऑक्साइड, नियॉन। यहाँ पे हमें टॉप फाइव याद रहनी चाहिए, अगर बाकी याद रख सकते हैं तो अच्छी बात है। हमने एटमॉस्फेयर देखा तो हमें स्पेस भी देखना चाहिए कि स्पेस और एटमॉस्फेयर को क्या डिवाइड करता है। तो एक कर्मन लाइन करके कंसेप्ट आता है, एक इमेजिनरी लाइन है, हंड्रेड किलोमीटर, सौ किलोमीटर पृथ्वी तल से ऊपर इसकी हाइट है। यहाँ पे हम मानते हैं कि यहाँ पे हमारा एटमॉस्फेयर ख़त्म हो गया और आगे का स्पेस कंसिडर किया जाता है। हम देखते हैं बाहर से कि जो पृथ्वी का एनवायरनमेंट है, वो एटमॉस्फेयर है, वो ब्लू दिखाई देता है। ऐसा क्यों? इसके पीछे कारण ये है कि पृथ्वी का एटमॉस्फेयर जो है ब्लू रेज को, ब्लू लाइट को ज़्यादा स्कैटर करता है, इसी कारण ये ब्लू दिखाई देता है। यहाँ पे कुछ सवाल आए हैं, देख लेते हैं। एटमॉस्फेयर जो है maximum highest percentage by volume क्या है एटमॉस्फेयर में? तो नाइट्रोजन। फिर आपका नाइट्रोजन गैस का परसेंटेज पूछ लिया 78.084 परसेंट, कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज पूछ लिया 0.035, परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन भी पूछ लिया है। फिर हम देखते हैं आर्गन का परसेंटेज भी पूछा गया है 0.09 नाइट्रोजन के ऊपर काफ़ी जो सबसे ज़्यादा डोमिनेटिंग गैस है, उसके ऊपर सवाल आए हैं। स्ट्रक्चर ऑफ़ एटमॉस्फेयर देख लेते हैं। अब स्ट्रक्चर ऑफ़ एटमॉस्फेयर ऐसा है कि इसको पाँच लेयर में डिवाइड किया गया है, जिसमें आपके troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, exosphere इस तरह से लेयर है। इन लेयर्स की अपनी अपनी टेम्परेचर प्रोफ़ाइल है। किसी में यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ेगा, किसी में टेम्परेचर कम होगा। शुरुआत करते हैं ट्रोपोस्फियर से। ट्रोपोस्फियर जो है लोवेस्ट लेयर है, पृथ्वी तल से चालू होता है। हम सभी लोग ट्रोपोस्फियर में ही रहते हैं। फिर ये वेटेस्ट लेयर है, यहाँ पे सारे वेदर रिलेटेड फिनोमिना यही पाए जाते हैं, जैसे आपके थंडर स्टॉर्म हो गया, हेल स्टॉर्म हो गया, बिजली कड़कना हो गया, सब यही पाए जाते हैं। हम देख पाते हैं कि इसकी हाइट जो है वो पोलर एरिया में और इक्वेटोरियल एरिया में वेरी करती है। पोलर एरिया में ये सात किलोमीटर पाई जाती है, जबकि इक्वेटोरियल एरिया में बीस किलोमीटर। यहाँ पे इसके पीछे कारण दिया जाता है, यहाँ पे कन्वेक्टिव राइज ऑफ़ एयर होता है इक्वेटोरियल एरिया में, जबकि यहाँ पे सिंकिंग होता है। हम देखते हैं कि एटमॉस्फेयर का प्रेशर और डेंसिटी जैसे ही हम ऊपर जाते हैं ये कम होते जाता है। अब यहाँ पे हमें एक चीज देखनी है, लैप्स रेट। लैप्स रेट क्या होता है, तो आपका टेम्परेचर हाइट बढ़ने के साथ कम होगा, ज्यादा होगा, ये फैक्टर जो डिटरमाइन करता है वो लैप्स रेट होता है। ये पॉजिटिव और निगेटिव दोनों ही हो सकता है। अगर तो आपका लैप्स रेट पॉजिटिव है तो आपका हाइट बढ़ने के साथ टेम्परेचर कम होगा, और यदि आपका लैप्स रेट निगेटिव है तो हाइट बढ़ने के साथ टेम्परेचर भी बढ़ेगा। ये हमें याद रखना है क्योंकि ये हर लेयर में काम आएगा। ट्रोपोस्फियर में लैप्स रेट जो है वो पॉजिटिव है और इसका रेट 6.5 डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर है। इसका अर्थ ये हुआ कि जैसे ही एक किलोमीटर एलिवेशन पे जाएँगे 6.5 डिग्री सेल्सियस कम होंगे। यहाँ पे हमने देखा था कि जो हमारा ट्रोपोस्फियर है वो 20 किलोमीटर तक है इक्वेटोरियल एरिया में और 7 किलोमीटर तक पोलर एरिया में। यहाँ पे अगर लैप्स रेट के हिसाब से देखें तो 6.5 डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर अगर कम होते हैं, यहाँ पे इक्वेटोरियल एरिया में टेम्परेचर कम होने के चांसेस स्कोप जो है सबसे ज्यादा है। इसीलिए यहाँ पे माइनस एटी डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर चला जाता है, 16 किलोमीटर के आसपास ये देखने को मिलता है। फिर पोलर एरिया में 7 किलोमीटर इसकी ऊंचाई होने के कारण यहाँ पे टेम्परेचर जो है maximum minus forty five degree Celsius तक ही गिर पाता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि जो कोल्डेस्ट पॉइंट है वो ट्रोपोस्फियर में इक्वेटर के ऊपर है, ना कि पोल के ऊपर। ये एक तरह की एनोमली है क्योंकि ग्राउंड पे आप देखोगे तो पोलर एरिया में टेम्परेचर ग्राउंड एरिया में कम रहेगा और इक्वेटर में ये टेम्परेचर काफी ज्यादा रहता है, 30 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है, इवन उससे भी ज्यादा चला जाता है। तो ये एक एनोमली हमें ध्यान में रखनी है। फिर हम देखते हैं एक डायग्राम, जब भी इस तरह की स्फीयर की बात होती है, ट्रोपोस्फियर की या फिर एटमॉस्फेयर की बात होती है, तो यहाँ पे एक्स एक्सिस पे आपके Temperature zero degree Celsius hundred positive और हंड्रेड नेगेटिव दिया गया है। और यहाँ पे हाइट किलोमीटर में दी गई है वाई एक्सिस में। यहाँ पे अगर पृथ्वी तल पे हम देखें तो 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होगा। तो यहाँ पे पॉजिटिव लैप्स रेट होने के कारण टेम्परेचर गिरता है और ये देख सकते हैं हम यहाँ पे माइनस एटी डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। अब हम इस पे कुछ सवाल आए हैं, देख लेते हैं। ट्रोपोस्फियर के बारे में क्या सही है? तो ट्रोपोस्फियर इक्वली थिक है? नहीं, गलत है। ये सात किलोमीटर पोलर एरिया में, बीस किलोमीटर इक्वेटोरियल एरिया में पाया गया है। फिर ट्रोपोस्फियर कंटेन ओजोन लेयर? नहीं, इसमें नहीं है। फिर troposphere is thinner at equator? नहीं, ये गलत है, क्योंकि ये इक्वेटर में 20 किलोमीटर के आसपास है, थिकर है। तो ये thicker at equator than pole. Lowest layer of atmosphere is troposphere. फिर देखते हैं मैक्सिमम डेंसिटी कहाँ है एयर की, तो एटमॉस्फेयर की ट्रोपोस्फियर में है। फिर वेदर रिलेटेड फिनोमेना सारे ट्रोपोस्फियर में। फिर देखते हैं यहाँ पे जो सबसे प्लॉजिबल ऑप्शन है वो closest to the earth surface है ट्रोपोस्फियर के बारे में। ट्रोपोस्फियर के बाद हमारा अगला जो लेयर आता है वो है स्ट्रेटोस्फियर। स्ट्रेटोस्फियर जो है ट्रोपोस्फियर के ऊपर है, लेकिन इन दोनों के बीच में एक ट्रोपोपॉज आता है। हर लेयर का एक अपना पॉज आएगा जहाँ पे इसका टेम्परेचर जो है वो आइदर बढ़ना या घटना बंद हो जाता है, वहाँ पे एक पॉज सा रहता है। फिर ये जो स्ट्रेटोपॉज स्ट्रेटोस्फियर है आपके ट्रोपोपॉज के ऊपर से चालू होता है और यहाँ पे ये 50 किलोमीटर की हाइट तक गेन करता है। फिर हम देखते हैं स्ट्रेटोस्फियर में ओजोन का कॉन्सेंट्रेशन सबसे ज़्यादा है, यहीं पे ओजोन लेयर पाया जाता है। ओजोन लेयर आपका सूरज से आने वाली अल्ट्रावायलेट बी सी किरणों को एब्जॉर्ब करता है, जहां सी को वो पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर लेता है, बी को वो नहीं कर पाता। फिर हम ओजोन की हाइट अगर देखें तो 20 से 40 किलोमीटर की हाइट में हमें देखने को मिलता है। अब ओजोन को हम सेपरेटली स्टडी करेंगे एक ओजोन के ही चैप्टर में, लेकिन यहाँ पे हम बेसिकली देख लेते हैं कि ओजोन का जो मेजरमेंट का यूनिट है वो डॉब्सन यूनिट है। एक डॉब्सन यूनिट में two point six nine into ten raise to the power six ozone molecules आते हैं। इंस्ट्रूमेंट जो है ओजोन को मेजरमेंट के लिए उसे डॉब्सन स्पेक्ट्रोफोटोमीटर भी कहा जाता है। आप चित्र में देख सकते हैं यह है डॉब्सन स्पेक्ट्रोफोटोमीटर। इस लेयर में हम एक स्ट्रेंज क्लाउड देखने को मिलते हैं जिन्हें नैक्रियस क्लाउड या पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड भी कहा जाता है। ये क्लाउड विंटर में बनते हैं पोलर एरिया में अगर temperature minus seventy eight degree Celsius के नीचे चला जाए। इस क्लाउड की विशेषता यह है कि ये क्लाउड हमारे ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉय करने में मदद करते हैं। ये दो तरह से डिस्ट्रॉय करने में मदद करते हैं ओजोन लेयर को। पहला तो ये एक सरफेस प्रोवाइड करते हैं जो कन्वर्ट करते हैं आपके क्लोरीन को रिएक्टिव क्लोरीन में। और फिर दूसरा इस तरह से कि ये नाइट्रोजन कंपाउंड जो यहाँ होते हैं, जो मॉडरेटिंग का काम कर सकते थे, उन्हें भी हटाने का ये काम करते हैं। फिर हम देखते हैं कि यह लेयर जो है, काफ़ी काम होता है, यहाँ पे वर्टिकल मिक्सिंग ऑफ़ एयर नहीं होती। इसी कारण यहाँ पे ये अगर कोई पार्टिकल यहाँ पे चले जाए, जैसे आपके क्लोरोफ्लोरोकार्बन या फिर ओजोन डिस्ट्रॉइंग सब्सटेंस तो ये यहीं पे बने रहते हैं। हम देखते हैं ये लेयर काम है, शांत लेयर है, वर्टिकल मिक्सिंग ऑफ़ एयर नहीं है तो यहीं पे हमारी कमर्शियल जेट और फ़्लाइट ऑपरेट करती है लोअर स्ट्रेटोस्फीयर में। फिर हम देखते हैं यहाँ पे टेम्परेचर प्रोफ़ाइल जो है, यहाँ पे निगेटिव लैप्स रेट होने के कारण आपका टेम्परेचर हाइट बढ़ने के साथ बढ़ेगा। हमने देखा था ये यहाँ पे temperature already minus eighty degree Celsius तक चला जाता है। इसी कारण जब यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ता है तो ये हार्डली ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तक ही पहुँच पाता है। हमने देखा था ये जो maximum zero degree Celsius temperature है ये 50 किलोमीटर की हाइट तक पहुँच जाता है। इस लेयर को टेम्परेचर इन्वर्जन का एक क्लासिकल एग्जाम्पल के तौर पे भी पेश किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे निगेटिव लैप्स रेट है। इसके ऊपर कुछ सवाल आए हैं, हम देख लेते हैं। ओजोन किस लेयर में होता है? तो स्ट्रेटोस्फीयर में। फिर ओजोन लेयर कॉन्सेंट्रेशन की हाइट पूछिए तो 10 टू 50 किलोमीटर हमने देखा है। यहाँ पे जो है रेंज हमें ध्यान में रखनी है, क्योंकि ये हर एग्जाम में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वेरी हो सकता है। अगला लेयर जो हमें स्टडी करना है वो है मेसोस्फीयर। ये लेयर अभी तक एक मिस्ट्री बना हुआ है, क्योंकि इस लेयर को ज़्यादा स्टडी नहीं किया जा सका है। इसका कारण यह है कि आपके जो स्टडी करने वाले फ्लाइट्स हैं यहाँ तक नहीं पहुँच पाते। सैटेलाइट आपके इसके इस लेयर के ऊपर ऑर्बिट करते हैं। इस लेयर के बारे में हम इतना कह सकते हैं कि यहाँ पे मैक्सिमम मीटियोर बर्न होते हैं। हम मीटियोर एम एम से ध्यान रख सकते हैं। जब यहाँ पे मीटियोर बर्न होते हैं तो इसकी डस्ट इस लेयर में पाई जाती है, जो एक हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लिया की तरह काम करती है, जिसके अराउंड वाटर वेपर या फिर मॉइस्चर अगर जमा हो तो टेम्परेचर कम होने के कारण वो आइस क्रिस्टल में कन्वर्ट हो जाते हैं। और यही जो आइस क्रिस्टल जमा हुए हैं, ये ब्लू लाइट को स्कैटर करते हैं। अब ब्लू लाइट को जब स्कैटर करते हैं तो यहाँ पे इस लेयर में एक क्लाउड बनता है, ऐसा ब्लूइश क्लाउड बनता है, जिसे नॉक्टिल्यूसन क्लाउड या फिर पोलर मेसोस्फेरिक क्लाउड भी कहा जाता है। इस क्लाउड के बारे में विशेषता यह है कि ये समर में पाया जाता है, जबकि नैक्रेशियस क्लाउड जो हमने देखा था वो विंटर में पाया जाता था, जबकि नॉक्टिल्यूसन क्लाउड समर में पाया जाता है। फिर हम देखते हैं इस लेयर में पॉजिटिव लैप्स रेट होने के कारण आपकी हाइट बढ़ने के साथ टेम्परेचर कम होता है।
इसी कारण इस लेयर में जो मैक्सिमम टेम्परेचर है माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर पहुँच जाता है, मिनिमम टेम्परेचर आपका। हम इस प्रोफाइल लाइन में देख सकते हैं, यहाँ पे ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से स्टार्ट होता है और जब ये ऊपर जाता है निगे पॉजिटिव लैप्स रेट होने के कारण हाइट बढ़ेगी, टेम्परेचर कम होगा। अब इसके ऊपर सवाल आए हैं, हम देख लेते हैं। कोल्डेस्ट लेयर ऑफ एटमॉस्फेयर पूछा है, मेसोस्फीयर। नॉक्टिल्यूसेंट क्लाउड कहाँ पाए जाते हैं तो मेसोस्फीयर। हमारा अगला जो लेयर आता है वो है थर्मोस्फीयर। थर्मोस्फीयर की हाइट 50 किलोमीटर से लेके 500 किलोमीटर तक ये एक्सटेंड करता है। यहाँ पे हमारा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन हम फ्लाई करते हुए देख सकते हैं 320 से 380 किलोमीटर की रेंज में। इस लेयर में आपके X rays, UV rays from sun जो आते हैं वो एब्जॉर्ब किए जाते हैं। इसी कारण यहाँ पे हाई एनर्जी जो पॉजिटिव चार्ज एक बनता है, जिसके कारण यहाँ पे टेम्परेचर सोलर इंटेंस एक्टिविटी के कारण 1500 डिग्री से लेके 1700 डिग्री तक पहुँच जाता है। काफ़ी हॉट ये लेयर होता है। फिर यहाँ पे टेम्परेचर जो है ये ऑर्डिनरी टेम्परेचर नहीं होता पृथ्वी तल की तरह, यहाँ पे गैसेस की कॉन्सेंट्रेशन काफ़ी कम होती है। इसी कारण ये ऑर्डिनरी थर्मोमीटर से इस टेम्परेचर को मेजर नहीं किया जा सकता। थर्मोस्फीयर में हमें अरोरा देखने को मिलता है। अरोरा क्या है हम ये देख लेते हैं। अरोरा इस तरह की एक लाइट होती है जो दोनों पोल में, नॉर्दर्न या और सदर्न दोनों पोल में पाई जाती है। अगर तो ये सदर्न एरिया में पाई जाती है तो इसे सदर्न लाइट या फिर अरोरा ऑस्ट्रेलिस कहा जाता है, और अगर ये नॉर्दर्न एरिया में पाई जाती है तो इसे अरोरा बोरेलिस कहा जाता है। अब हम देखते हैं ये अरोरा होती कैसे है, मतलब बनती कैसे है। इसके पीछे एक कहानी ऐसी है कि हमारे अर्थ पे जो है इस तरह का एक मैग्नेटिक स्पीयर बनता है, मैग्नेटिक फील्ड बनता है। जब सोलर से सोलर फ्लेयर निकलते हैं, हाई एनर्जी चार्ज पार्टिकल निकलते हैं, तो ये यहाँ पे सोलर सिस्टम में ट्रैवल करते हुए हमारे पृथ्वी तक जब आते हैं तो हमारा जो ये मैग्नेटिक चार्ज है इसे डिफ्लेक्ट कर देता है। लेकिन यहाँ पे हम देख सकते हैं पोलर एरिया में एक फनल सा बनता है ग्रेविटेशनल फील्ड की वजह से। फनल क्या होता है तो एक इस तरह का डिवाइस होता है जो डीजल डालने के काम आता है ट्रैक्टर में आपके। तो ये जो फनल है, इस फनल से ये चार्ज नीचे सिंक कर जाता है, यहाँ पे पृथ्वी के पोलर एरिया में एंटर कर जाता है। जब ये यहाँ पे एंटर करता है तो यहाँ के गैसेस के साथ ये रिएक्ट करता है जिसमें ये एनर्जी ट्रांसफ़र करता है। यहाँ पे ये जब एनर्जी ट्रांसफ़र करता है तो फोटोन के फॉर्म में करता है और फोटोन के फॉर्म में एनर्जी ट्रांसफ़र करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरह का ग्लो देखने को मिलता है। अब सवाल यह है कि क्या ये जो सोलर सिस्टम में ट्रैवल करने वाले रेज है, ये सिर्फ़ यहीं पे ऑरोरा बनाते हैं? तो नहीं। उत्तर है इसका, जुपिटर पे भी ये बनता है और काफ़ी स्ट्रांग ऑरोरा बनता है उसके पोलर एरियाज़ में। तो ये सिर्फ़ पृथ्वी के लिए एक्सक्लूसिव नहीं है, ये बाकी ग्रहों पे भी बनता है, जहाँ पे इस तरह की कंडीशन पाई जाती है। यहाँ पे हम देखते हैं लैप्स रेट जो है आपका निगेटिव है। निगेटिव लैप्स रेट होने के कारण हाइट बढ़ने के साथ टेम्परेचर इस लेयर नहीं, हम यहाँ पे हम देखते हैं आपका लैप्स रेट जो है वो निगेटिव है। निगेटिव होने के साथ हाइट बढ़ने के साथ टेम्परेचर भी आपका बढ़ेगा। हमारा जो अगला लेयर आता है वो है exosphere. Exosphere outer most layer है, ये स्पेस में मर्ज हो जाता है। 500 किलोमीटर से लेके 10,000 किलोमीटर तक इसे पाया जाता है। इस रीजन में जो mainly extremely low density hydrogen, helium और अदर गैसेस मॉलिक्यूल जैसे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, इनके भी पाए जाते हैं। ये यहाँ पे डेंसिटी इनकी इतनी कम है कि ये हज़ारों किलोमीटर तक without colliding with each other travel कर पाते हैं। फिर यहाँ पे ये इस लेयर से ये पार्टिकल्स जो फ्री मूविंग पार्टिकल्स होते हैं वो स्पेस में एग्जिट कर जाते हैं। इस लेयर में हम देखते हैं लैप्स रेट जो है आपका पॉजिटिव है। पॉजिटिव होने के कारण हाइट बढ़ने के साथ टेम्परेचर आपका कम होगा। अगला लेयर जो हमें देखना है वो है आयनोस्फीयर। आयनोस्फीयर जो है एक आयोनाइज्ड होता है। ये तीन लेयर में ओवरलैप करता है, मेसोस्फीयर, थर्मोस्फीयर और हेक्सोस्फीयर में। 50 से लेके 100 किलोमीटर, थाउजेंड किलोमीटर तक ये पाया जाता है। फिर यहाँ पे तीन तरह की लेयर बनती है, डी, ई, एफ। अब इन तीन लेयर में से ये दो जो लेयर है ये परमानेंट नहीं है, एफ लेयर परमानेंट है। हमें इतना डिटेल में यहाँ नहीं जाना है, हमें सिर्फ सिर्फ ये देखना है कि डी लेयर जो है वो रिफ्लेक्ट करती है लो फ्रीक्वेंसी रेडियो वेव्स को और एब्जॉर्ब करती है मीडियम एंड हाई फ्रीक्वेंसी। इसी तरह से हर लेयर की अपनी अपनी नेचर है। ये सनसेट के साथ डिसअपेयर हो जाती है, आप देख सकते हैं रात में ये बिल्कुल गायब ही हो जाती है। जबकि आपकी ई लेयर जो है जिसे किनली हेवीसाइड लेयर भी कहा जाता है, ये लेयर आपकी पार्शियली रात में बनी रहती है, लेकिन पार्शियली रहती है, पूरी स्ट्रॉन्ग इंटेंसिटी के साथ नहीं रह पाती। फिर हम देखते हैं जो एफ रीजन है, एफ लेयर है, उसको फर्दर दो हिस्सों में बांटा गया है, F one and F two. ये लेयर जो है इसमें एफ टू जो है वो परमानेंटली रहता है दिन में और रात में, वो डिसअपेयर नहीं होता है।
यहाँ पे हम देख सकते हैं इसको एफ़ लेयर को एपल्टन बैरनेट लेयर भी कहते हैं। आइनोस्फीयर आपके रेडियो कम्युनिकेशन के हिसाब से काफ़ी महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है, ये हमें ध्यान में रखना है। लैप्स रेट की बात की जाए तो यहाँ पे लैप्स रेट फ्लक्चुएट होते रहता है। इसका कारण ये है कि ये बाकी तीन लेयर में ओवरलैप करता है। अब एक कंसेप्ट आता है होमोस्फीयर और हेट्रोस्फीयर, ये क्या है देख लेते हैं। होमोस्फीयर मतलब यहाँ जो गैसेस की प्रोपोर्शन है, बिल्कुल प्रोपोर्शनेट गैसेस अमाउंट दिखेंगे, यूनिफॉर्म रहेंगे। ये मेसोपॉज तक पाए जाते हैं, जबकि हेट्रोस्फीयर जो आपके थर्मोस्फीयर से चालू होता है, इसमें गैसेस की कंपोजिशन यूनिफॉर्म नहीं रहती। यहाँ पे अबंडेंट में पाए जाते हैं लाइटर गैसेस, हेवियर गैसेस यहाँ पे कम प्रोपोर्शन में पाए जाते हैं। अब इसके ऊपर कुछ सवाल आए, देख लेते हैं। आइनोस्फीयर हमने देखा था रेडियो कम्युनिकेशन के हिसाब से, रेडियो वेव्स के हिसाब से ये महत्वपूर्ण गैस लेयर है। फिर हमने देखा था जो वेदर चेंजेस है वो सारे के सारे ट्रोपोस्फियर में होते हैं। फिर ओजोनोस्फीयर अल्ट्रावायलेट रेज को ऑब्जॉर्ब करता है और फिर स्ट्रेटोस्फीयर में जेट कमर्शियल एयरप्लेन फ्लाई करते हैं, हमने देखा था। तो ये इसका आंसर हुआ। फिर यहाँ पे एक ऑर्डर लगाने के लिए भी सवाल आया है, जिसमें हम देख सकते हैं ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मेसोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, इस तरह से लगाया जा सकता है। फिर 2016 में एक न्यूज़ आई थी कि अर्थ का मैग्नेटोस्फीयर जो है वो दो घंटे के लिए डिसअपेयर हो गया है और इसी कारण उन दो घंटों में जो लोग सन से एक्सपोज हुए हैं उन्हें काफ़ी बीमारियां होंगी, इस तरह से एक अफवाह फैलाई गई थी। ये क्या था? तो यहाँ पे नासा के सॉफ्टवेयर में एक स्टिमुलेशन सॉफ्टवेयर में एक ग्लिच आ गया था, जिसके कारण एक इस तरह से वेबसाइट ने बिफोर और आफ्टर की दो फोटोग्राफ्स भी पब्लिश की थी। फिर नासा को इस पे एक्सप्लेनेशन देना पड़ा। उन्होंने कहा था नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता, ये लेयर परमानेंट होती है। मैग्नेटोस्फीयर ये परमानेंट होता है। Crux of the story is ये परमानेंट रहता है और इस तरह की अफवाहों पे ध्यान ना दे। एनवायरनमेंट को चार स्फीयर में डिवाइड किया जाता है, जिसमें हमने एटमॉस्फेयर को देख लिया था। हमारे हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर और बायोस्फीयर बचे हैं। अब अब हम हाइड्रोस्फीयर को देखेंगे। हाइड्रोस्फीयर मतलब हाइड्रो मतलब पानी, यहाँ पे पानी की स्टडी होगी। हाइड्रोस्फीयर में आपके water on surface, moisture in air, underground water तीनों कंपोनेंट आते हैं। फिर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर जो है पृथ्वी पे वो कुछ इस तरह से है कि 97.25 परसेंट जो है टोटल ओशन में है, जो सैलाइन वाटर है, खारा पानी है, ये किसी काम का नहीं है। फिर 2.05 परसेंट आपका पोलर आइस आइस कैप में अटका पड़ा है। आप इसको आराम से देख सकते हैं। इसका डाटा सोर्स जो है N C E R T chapter thirteen class eleven ये है। अब इसमें एक क्विक पॉइंट जो हमें याद रखना है, order ocean, ice cap, glacier, फिर ग्राउंड वाटर, फिर लेक और एटमॉस्फेयर और रिवर, इस तरह से एक याद रखना है। ये काफ़ी बार पूछा जाता है। हम देखते हैं N C E R में पूरी तरह से डिस्ट्रीब्यूशन नहीं देखने को मिलता है। ये डाटा है यूएस की एक जियोलॉजिकल सर्वे वेबसाइट के ऊपर पाया गया है और फिर उन्होंने भी अपना जहाँ से ये उठाया है उसका सोर्स दिया गया है। तो आप इसमें एक डिस्ट्रीब्यूशन है वो देख सकते हैं वाटर का। हालाँकि यहाँ पे डाटा वेरी वेरी करता है सोर्स टू सोर्स, लेकिन हमें एक रफ आइडिया रखनी है कि इस तरह से वाटर का डिस्ट्रीब्यूशन है। जब हमारा सवाल आए तो हम जिसे सॉल्व कर सके। हमें ऑथेंटिक डाटा ही एनसीईआरटी में ही मिले ऐसा जरूरी नहीं है। तो एक रफ आइडिया हमें होनी चाहिए कि इस तरह से कुछ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर है। इसे आप आराम से देख सकते हैं। फिर यहाँ पे कुछ सवाल आए, हम देख लेते हैं। जो ग्लोबल फ्रेश वाटर है फ्रोजन स्टेट में, आइस कैप में, वो आपका 68.7 परसेंट यहाँ पे हम देख सकते हैं 68.7 परसेंट। तो इस तरह से आपके सवाल सॉल्व हो जाते हैं इस डाटा से। एक रफ आइडिया रहता है रेंज का। फिर आप देख सकते हैं जो सवाल आएगा वो एक तरह से रेंज में ही आएगा। Less than of the total water resources fresh water available for use is less than five percent, it is but obvious. फिर एक कंसेप्ट आता है लिम्नोलॉजी। ये लिम्नोलॉजी क्या होता है? तो ये एक सवाल आया था आईसीआर जेआरएफ में। तो ये एक लिम्नोलॉजी की जो डेफिनेशन है इस बुक में जो यहाँ पे रेफरेंस के तौर पे दी गई है वो इस तरह से है कि ये स्टडी ऑफ लेक हुआ करता था इनिशियली, फिर ये फील्ड इवॉल्व हो हो के इनलैंड स्टडी ऑफ वाटर हो गया, जिसमें फिर आपके फ्रेश वाटर और सैलाइन वाटर दोनों आने लगे। अब इसका स्कोप इतना फैल चुका है कि सब अलग-अलग तरीके से डेफिनेशन देते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें देखने को मिलता है जो ऑप्शन है उसमें से हमारा सबसे सूटेबल ऑप्शन फ्रेश वाटर ही है। तो हम इस तरह से कुछ सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे हमें ये टर्म याद रखना है लिम्नोलॉजी। हमने एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर देख लिए, अब हम लिथोस्फीयर की ओर बढ़ते हैं। लिथोस्फीयर क्या है? तो ये क्रस्ट और अपर मेंटल से मिलके बनता है। इसकी थिकनेस सात किलोमीटर से पचास किलोमीटर में वेरी होती है। अब हम इसमें शुरुआत में क्रस्ट देखेंगे। क्रस्ट जो है दो तरह की होती है, एक ओशनिक क्रस्ट, एक कॉन्टिनेंटल क्रस्ट। इनकी थिकनेस भी वेरी करती है। क्रस्ट जो है मेनली इन आठ एलिमेंट से बनी है, जिसमें आपका ऑक्सीजन का कंपोजिशन सबसे ज़्यादा है, सिलिकॉन दूसरे नंबर पे, फिर एल्यूमिनियम। अब यहाँ पे हमने देखा था दो तरह की क्रस्ट है, ओशनिक क्रस्ट और कॉन्टिनेंटल क्रस्ट। ओशनिक क्रस्ट में आपका सिलिका और मैग्नीशियम इनका कंपोजिशन ज़्यादा रहेगा, जबकि कॉन्टिनेंटल क्रस्ट में आपका सिलिका और एल्यूमिनियम का कंपोजिशन ज़्यादा रहेगा। यहाँ पे देख सकते हैं ओशनिक क्रस्ट जो है तीस से ओशनिक क्रस्ट जो है पाँच किलोमीटर और कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो है वो तीस से सत्तर किलोमीटर के थिकनेस में पाई जाती है। अब हमने देख लिया, हमने देखा था लिथोस्फीयर जो है वो दो चीज़ों से मिलके बना है, क्रस्ट प्लस अपर मेंटल।
क्रस्ट हमने देख ली, क्रस्ट में हमने ओशनिक क्रस्ट देख ली, हमने इसमें ओशन कॉन्टिनेंटल क्रस्ट देख ली। फिर अब हम अपर मेंटल देखते हैं। अपर मेंटल के बारे में एक थ्योरी है कि ये एक सेमी मोल्टन सॉलिड स्टेट में है। इस तरह से अगर हम इस थ्योरी का मानते हैं तो ही हम इसमें प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी को या फिर प्लेट मूवमेंट को एक्सप्लेन कर पाते हैं। तो इस तरह से आपका ये लिथोस्फीयर यहाँ पे कंप्लीट हुआ। हमें यहाँ पे डिटेल में नहीं जाना है क्योंकि ये सब जियोग्राफी का पार्ट है ज़्यादातर। यहाँ पे सिर्फ हमें एक बेसिक ओवरव्यू लेना था कि क्या है। अब हमने शुरुआत में देखा था एटमॉस्फेयर, फिर हमने हाइड्रोस्फीयर देखा, फिर लिथोस्फीयर। अब हम बायोस्फीयर देखते हैं। बायोस्फीयर जो है ये टर्म कॉइन किया गया था एडवर्ड सुएस के द्वारा 1875 में। ये इसकी बेसिक डेफिनेशन इस तरह से दी जाती है कि it is zone of life on earth, जहाँ पे लाइफ पाई जाती है। जो zone of life on earth है वो काफ़ी लिमिटेड है, ये एक्सट्रीम कंडीशन में नहीं पाया जाता। इसके बारे में कहा जाता है कि ये जो है zone of life on earth तीन metre below the ground, thirty metre above the ground और 200 metre below the ocean depth, इस तरह से एक जनरलाइज करके पाया गया है। यहाँ पर ज़्यादातर आपकी लाइफ पाई जाती है। फिर बायोस्फीयर के बारे में एक कंसेप्ट जो हमें ध्यान में रखना है वो है कि it is closed system with regard to matter but it is open system with respect to energy. इसको हम एग्जाम्पलीफाई करके देख सकते हैं। ये अगर पृथ्वी को हम बायोस्फीयर माने तो यहाँ पे अर्थ जो है यहाँ पे कहीं बाहर से मैटर एक्सचेंज नहीं हो रहा है, जबकि यहाँ पे एनर्जी आ रही है, इनकमिंग सोलर रेडिएशन आ रहे हैं। तो हम देख सकते हैं it is closed with respect to matter but it is open with respect to energy. अब बायोस्फीयर को हम डिटेल में स्टडी करेंगे, उसे डिवीजन करके स्टडी करेंगे। बायोस्फीयर को स्टडी करने के लिए उसके बहुत सारे desert biome, rain forest biome, taiga biome, इस तरह से बायोम में डिवीजन किया जाता है और हर बायोम को इकोसिस्टम में डिवीजन किया जाता है। वो आने वाले चैप्टर्स में हम आराम से देखेंगे। अब बायोस्फीयर की बात कर लिए तो एक कंसेप्ट आता है एक बायोस्फीयर टू करके। ये बायोस्फीयर टू क्या है? तो ये एक अमेरिकन एक्सपेरिमेंट है जहाँ पे एक क्लोज सिस्टम जो बायोस्फीयर को रिप्लिकेट करता है इस तरह का बना एक फैसिलिटी लेबोरेटरी बनाई गई है, जो जहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट फिजिबिलिटी है आपके बायोस्फीयर की एज अ क्लोज सिस्टम वो डेमोन्स्ट्रेट करने की कोशिश की जा रही है। तो ये बेसिकली हमें इतना ध्यान रखना है कि biosphere two is a American experiment, Arizona state में ये ये फैसिलिटी बिल्ड की गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इनने tropical rain forest, ocean, upper savanna, लगभग ज़्यादातर इको बायोम को यहाँ पे रेप्लिकेट करने की कोशिश की है। फिर यहाँ पे कुछ सवाल आते हैं, हम देखते हैं। Entire earth as an ecosystem is called biosphere. फिर which of the following is the largest ecosystem, largest ecosystem आपका बायोस्फीयर ही रहेगा। फिर यहाँ पे component of climate, all of the above, atmosphere, hydrosphere, cryosphere, lithosphere, biosphere. Cryosphere क्या है? तो ये फ्रिजिड जोन ऑन अर्थ है, जैसे आपका पोलर आइस कैप, इस तरह से। और फिर हमने शुरुआत में देखा था कंपोनेंट ऑफ एटमॉस्फेयर चार होते हैं, तो number of environmental segment is charge.
एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और बायोस्फीयर। तो ये चार आपके कंपोनेंट हो गए। फिर part of part of earth where organism live, तो ये बायोस्फीयर हुआ है। हमने देखा था जोन ऑफ लाइफ फेयर, हमने देखा था it is the zone of life on earth, तो ये बायोस्फीयर इसका आंसर है। आज हमने एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के एनवायरनमेंट पार्ट से हमने हमारी जर्नी स्टार्ट की थी, जिसमें हमने एनवायरनमेंट के चार स्फीयर देखे, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, बायोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर। फिर हमने एटमॉस्फेयर को थोड़ा डिटेल से पढ़ा। एटमॉस्फेयर में हमने देखा पांच लेयर में डिवाइड किया गया है, troposphere, stratosphere, thermosphere, mesosphere, exosphere, इस तरह से। फिर हमने हाइड्रोस्फीयर को भी पढ़ा, फिर हमने लिथोस्फीयर पढ़ा, फिर हमने बायोस्फीयर भी देखा, हमने बायोस्फीयर टू देखा। अगले वीडियो में हम देखेंगे एनवायरमेंटल फैक्टर जो अफेक्ट करते हैं आपके बोथ बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट्स को। धन्यवाद।